प्रदेश में निवेश करें नए भारत का ग्रोथ इंजन प्रदेश में अपने पीछे युवाओं के अंदर जोष जजबा और जुनून का वो सैला पैदा कर गई जो किसी भी खेल के विकास की सबसे बड़ी और जरूरी टॉनिक होती है बास्केटबॉल में खिलाडियों की तेजी, सुर्ती और मैच में पल-पल बदलती रोमांच की कडियों ने इसे देखने आया युवाओं को ना केवल इस खेल से जोड़े रखा बलकि एक करियर के तौर पर इसमें अपना भविश्य देखने की ओर उन्हें आकरशित भी किया कभी सोचानी था कि बासिकट बास्केट बास्केट बासकेटबॉल अजियु अधर मैकेट बास्केटबॉल से पर ड्यूल पैसी सब्टी उच्छों ने अख कर दो कोगली नहें निया पर के ती लिग ढल किर्दः कर अदियर सब कोई कंवी तुक्ते हुए थी पंजाब की लड़कियों की टीम ने खेलो इंडिया यूथ गेम्स में बास्केट बॉल का खिताब अपने नाम किया टीम की कप्तान मानती है कि खेलो इंडिया से इस खेल के विकास को एक गती मिली है I feel like Halo India is very important because there are many players who are not able to play the other open tournaments and it gives us a chance to play in the other good players to play here at this platform because this platform is really good for players who can't play in the open tournaments and it also have like many hard players who play really good so I feel like Halo India is very important for many players ये तस्वीर सही मायने में जमीनी अस्तर पर Halo India की धमक को सामने रखती है और इस बात को हर जुबान पर ला देती है कि Halo India जी भर के खेलो तो वाकई Halo India का असल मकसद यही है कि यूथ जो है वो हर एक उस खेल से भी जुड़े जो शायद बहुत जादा प्रशलन में नहीं है और यहीं दृष्टी कोन हमें बास्केट बॉल में देखा कि जहाँ पर लोगों ने और बच्चों ने काफी जादा बास्केट बॉल के गेम को इंजॉय किया और देखा कि उसमें उनका बहतर भविश जो है वो निकल कर सामने आ सकता है कैमरमेन शुभम शर्मा के साथ मैं गौरफ कुमार डीडी नियोज इंदौर तो इस विशेश खार एकरम में फिलाल इतना ही हमारी पूरी टीम को दीजिए जासत नमस्कार